नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि दोस्तों आप एक किसान हैं और pm kisan sammannidhi yojana के अंतर्गत सरकार से अपने बैंक खाते में दो दो हज़ार रुपये का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों कुछ समय से आपकी नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं किस्तें रुकी हुई है। अगर आप भी अपने बैंक खाते में ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये और रुकी हुई किस्त के दो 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 हज़ार रुपये प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको जल्द से जल्द यह कार्य पूरा करना होगा। अगर आप दोस्तों ग्यारहवीं, दसवीं या जो भी आपकी किस्तें रुकी हुई है अगर आप अपने बैंक खाते में प्राप्त करना चाहते हैं तो अगर आप यह कार्य समय रहते हुए नहीं करते हैं तो दोस्तों आपकी जितनी भी किस्तें हैं वह दोस्तों यहाँ पर रुक जाएगी, फिर आपको लाभ नहीं दे दिया जाएगा। आज की इस जानकारी में हम आपको यही संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे दो हज़ार रुपये आप अपने खाते में प्राप्त कर सकते हैं, क्या कार्य आपको करना होगा जिससे आपकी किस्त आपके खाते में आने से ना रुके, डायरेक्ट आपके खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाए। देश के करोड़ों किसानों की आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की केंद्र सरकार कई योजनाएं चलाई जा रही है। इसी में से एक योजना का नाम है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इस योजना के तहत किसानों को हर साल में दोस्तों छः हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। अब तक किसानों के खाते में दस दोस्तों दस pm kisan yojana की किस्तें ट्रांसफ़र की जा चुकी है, जबकि ग्यारहवीं किस्त का बेसब्री से किसानों को इंतज़ार है। इस किस्त में दोस्तों किसानों को दो हज़ार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी, उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार करोड़ों किसानों के खाते में pm kisan yojana की अगली किस्त जल्द ही ट्रांसफ़र की जा सकती है। जून के महीने की दोस्तों जून के महीने की किसी भी तारीख को pm kisan yojana के पैसे केंद्र सरकार दोस्तों केंद्र सरकार किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर सकती है, पैसे भेज सकती है। pm kisan yojana को लेकर केंद्र सरकार ने कई प्रकार के नियम बनाए हुए हैं जिससे धोखाधड़ी को रोका जा सके।
और जो kisan yojana के पात्र हैं सिर्फ उन्हें ही योजना का लाभ दिया जाए। इसी तरह pm kisan yojana के लिए दोस्तों e-kyc कराना सभी किसानों के लिए दोस्तों अनिवार्य है। जिनकी किस्तें आ चुकी हैं या फिर ज़्यादा समय से रुकी हुई हैं उन्हें दोस्तों, यानी कि जितने भी किसान हैं पूरे भारत में और वह pmkisansammannidhiyojana का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, तो दोस्तों सभी के लिए e-kyc यहाँ पर कराना अनिवार्य है। यह दोस्तों आप e-kyc करा सकते हैं। कैसे कराना है, क्या तारीख इसकी है, वह हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों जो इसकी आखिरी तारीख है वह 31 मई तय की गई है। यदि कोई किसान e-kyc नहीं कराता है तो फिर वह योजना में मिलने वाले 2000 रुपये हाथ धो बैठेगा, यानी कि उन्हें 2000 रुपये नहीं दिए जाएंगे, उनकी किस्त रोक ली जाएगी। ऐसे में वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों, वेबसाइट के माध्यम से ई किसान के वाई सी आप पूरा करा सकते हैं। या तो दोस्तों आप वेबसाइट के माध्यम से करा लीजिए अगर आप करा सकते हैं, या फिर अपने नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर चले जाइए अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और मोबाइल नंबर लेकर। दोस्तों कहीं कहीं दोस्तों पैन कार्ड मांग लिया जाता है और कहीं पर दोस्तों नहीं मांगा जाता है, इसलिए आप दोस्तों तीनों दस्तावेज लेकर चले जाइए और आपका आधार कार्ड से और बायोमेट्रिक के तरीके से ही आपका e-kyc पूरा कर लिया जाएगा। दोस्तों यह e-kyc सभी के लिए अनिवार्य है और यही कारण है कि अब तक 11वीं किस्त किसानों के खाते में ट्रांसफ़र नहीं की गई है। सबसे पहले दोस्तों सरकार यही जोर डाले कि जितना ज़्यादा हो सके इतना ही किसान यहाँ पर e-kyc पूरा कर ले। जो e-kyc पूरा नहीं करेगा उनके खाते में 11वीं किस्त के 2000 रुपये ट्रांसफ़र नहीं किए जाएंगे। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दे दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो का अंत कर देते हैं और आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।